नमस्कार खबर दिन भर में आपका स्वागत है मंगलवार की जनसुनवाई किसान कर्ज माफी योजना के अंतरगत सामने आ रहे घोटाले के मामलों के नाम रही कलेक्टर मोहित बुंदस जनसुनवाई में बैठे थे और उनके पास हर तीसरा चौथा मामला कर्ज माफी योजना के अंतरगत आने वाले घोटालों से जुड़ा था दरसल जिले भर में नहीं बलकि पूरे प्रदेश में जैसा कि मुक्यमंतरी कमलात कह चुके हैं कि लगभग 3,000 करोड रुपे तक का ये घोटाला हो सकता है चतरपुर की सहकारी समीतियों में भी किसानों के नाम पर जम कर घोटाला किया गया है आपको बता दें कि किसानों के नाम पर समीति प्रबंदकों ने इनके उपर लोन निकाला और फिर लोन के इस पैसे को ब्याज पर मार्केट में चलाते रहे जब करज माफी की योजना आई और इन करजदार किसानों की सूचियां गाउं में चिपकाई गई तब ये घोटाला सामने निकल कर आया है जन सुनवाई के दिन चतरपूर के लगबग आदा दरजन गाउं से पहुँचे किसानों ने कलेक्टर से बताया कि उनके नाम पर भी करज है बड़े मामले ललपूर, समीती के अंतरगद, ग्राम ललपूर और तालगाउं से सामने आये जहां के समीती प्रवंधक कल्लूतिवारी पर कई लोगों के नाम पर लोन निकाले जाने के आरोप है इसके साथ ही नेगवा, खेरा, सेबार, सहत अनेक गाउं से ऐसे मामले सामने आये और किसानों ने अपनी पीडा कलेक्टर को सुनाई लोगों के पारिसानी प्यासा निकार ही वह पैसा जाजार एक लाख नव हजार वर्य फरजी प्रफ़ह जाताभ ने काले आए में ने नकाले कराला हैं हमने आप तक किसन कट कहुंबन वाओ नहीं है बहुत परिसानी है समीति पवंदक द्वारा इतनी भ्रस्टा खोरी हो रही पूरी आठेव पंचायतों में परिसान है हमारे लालपूर में तो पचास परसंड लोगों का फरजी के सी है जिसमें जलासी हो के हां भी और वहां जाके कौपेटक बेंक में सुचना का अभीरन भी लगाया हमारा 24,000 बता रहे हैं बारहाँ जार बुर रहाँ आपका एक किस्ट में हैं बारहाँ जार एक में कभी नहीं निकाला आग्ता कोई डोकुमेंस ही नहीं है हमने लोन नेकाने कि दो 18 साथ में माई हैं सी अधरी देखिए हमने तो सुची में पता चला कि आपका पहले से कर जा है तो हमने जस्ते सुचना का अभी लगाया और बताया कि हमने कभी लिया नहीं है कर जा हमारे डोकुमेंट दू हम जे चाहते हैं हमारा कर्ज माफ हो जाए तो ठीक है जैंग हुआ कैसे और समीती यह दोनों मिलके इनकी जमीन पर काईजा लिया वह एनको नहीं को आद तक जानकार जी आए कि तो लिया है कि तो दिया बेए लेद देतर है दो यह जने वह को फारम भरो गए तो इने के आधाय काट लाओ वह इनने हमें बताओ हमके जब आपने लवाई निया तो फारम कौन उनको भर रहा हूं पर हमला लोग अकल लुते बारी दोनों हमसे बोले कि एदी तम और अगया आंगे बड़ों कौन सुनवाई करो तो अब हम पूरी जमीन पर ले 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 भी तो लोग हमाप कुछ नहीं बेगार सकते हो जान जाने यहां सो जाओं इनके नहीं पर लिया 50,000 रुपे जन सुनो आई में कलेक्ट है साथ उनने जो कही हम जांच करेंगी तो इन मामलों को सुनकर कलेक्टर के पास सिर्फ एक ही जवाब था कि इन मामलों की जांच कराई जारी है और जांच के बाद ही करवाही होगी इस बुलेटिन में इतना ही फिर हज़रों तेंगली खबर के साथ नमस्कार आपको देता है एकी स्थान पर संपून सुविधा सर्व स्रेश्ट टीम के साथ हम सुविधा देते हैं आपको प्लेट सिस्टम अथवा ओडर पर बहतर सर्विस दिल को छुलेने वाले ये स्वात से खुश कीजे अपने महमानों को किसी भी फंक्शन के लिए बुकिंग हितु संपर्क करें शंकर केटर्स पाइटी